इस शुभ अवसर पर अन्य पार्टियों के लोगों ने बखेड़ा खड़ा कर दिया है, वो शामिल हो नहीं रहे हैं। शामिल क्यों नहीं हो रहे हैं, ये भी सुन लीजिए।
अट्ठाईस मई की तिथि एक गौरवशाली अतिथि के रूप में दर्ज होने जा रही है।
अगर हम अन्य पार्टियों की बात करें तो उनका मानना है कि ये संविधान की उल्लंघना है, ये राष्ट्रपति की उल्लंघना है और प्रधानमंत्री। देश में इस समय संसद भवन पर चर्चा काफी तेजी से चल रही है, जिसमें एक तरफ तो bjp पार्टी के लोग हैं, मुख्य रूप से प्रधानमंत्री, और दूसरी तरफ अन्य पार्टियों के लोग हैं। अब इन दोनों के बीच में कानून क्या कहता है, आज हम बात करेंगे इस मुद्दे पे। नमस्कार, मेरा नाम है Durgesh Mishra, हाजिर हूं एक बार फिर से naye mudde के साथ में। चर्चाओं की अगर हम बात करें तो संसद भवन तैयार हुआ, पहले भी तैयार हुआ अंग्रेजों के समय में, लेकिन वर्तमान समय में जब सरकार ने कार्य कराया, अब उसकी बारी है उद्घाटन की, और उसका उद्घाटन 28 तारीख को होना है, यानी कि 28 मई 2023 को। इस शुभ अवसर पर अन्य पार्टियों के लोगों ने बखेड़ा खड़ा कर दिया है, वो शामिल हो नहीं रहे हैं। शामिल क्यों नहीं हो रहे हैं, ये भी सुन लीजिए। उनके ना होने की वजह यह है कि उनका मतलब है कि जो उद्घाटन है उसमें देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति को अगुवाई करनी चाहिए और उनके माध्यम से कार्यक्रम संपन्न होना चाहिए, लेकिन कार्यक्रम संपन्न हो रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अगुवाई में, ऐसा मानना है। लेकिन अब क्या होगा, अब आगे समझिए। इन सारी भी चीजों के बीच में फंस गया है कानून। क्या भीमराव अंबेडकर के द्वारा बनाया गया कानून के तहत कार्य हो रहा या नहीं हो रहा है? अगर हम अन्य पार्टियों की बात करें तो उनका मानना है कि ये संविधान की उल्लंघना है, ये राष्ट्रपति की उल्लंघना है और प्रधानमंत्री अपने मन से कर रहे हैं। अगर हम प्रधानमंत्री की बात करें तो उनकी पार्टी के लोगों का कहना है कि वो पहले भी ऐसा हो चुका है, उसी आधार पर कार्य कर रहे हैं। लेकिन कानून क्या है, पहले आप ये समझिए। कानून की अगर हम बात करें तो कानून में एक आर्टिकल है 79 जो कहता है कि देश के लिए एक संसद होगी जिसका हिस्सा राष्ट्रपति और दोनों सदन होंगे, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा। ध्यान रहे कि इसमें इस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री का उल्लेख नहीं है। 79 में सीधे तौर पर राष्ट्रपति का जिक्र किया गया। दूसरी बात अगर हम बात करें चौहत्तर ए की, उसमें लिखा है कि प्रधानमंत्री की अगुवाई में मंत्री परिषद का गठन होगा। राष्ट्रपति मंत्री परिषद की सलाह और सहयोग के मुताबिक अपने कामों का निपटारा करेंगे। ये जो सहयोग के मुताबिक है निपटारा करेंगे, इसी कानून के तहत प्रधानमंत्री अपने कार्यों को संपन्न कर रहे हैं। किसके सहयोग से? राष्ट्रपति के सहयोग से। यानी कि प्रधानमंत्री ने पूछा राष्ट्रपति से कि ऐसा हो जाना चाहिए, तो राष्ट्रपति ने अपनी सहमति जता दी है। लेकिन पहले कानून में 79 में ऐसा नहीं है। तीसरी अगर हम बात करें 87 यानी कि आर्टिकल 87 के, तो उसमें लिखा है संसद के नए सत्र की शुरुआत राष्ट्रपति के अभिभाषण से होगी, जिसमें शस्त्र आहूत करने के लिए एजेंडा को बनाया जाएगा। साफ तौर पर लिखा है 87 में कि इसमें राष्ट्रपति के द्वारा ही होगा। अब इन सारी चीजों का जिक्र करने के बाद में, इन कानूनों की और आर्टिकल की बात करने के बाद में यह निकलकर सामने आता है कि कहीं ना कहीं पूरी बातें घूमी फिरी हैं कानून में। एक तरफ तो कहा जा रहा है कि राष्ट्रपति के द्वारा आहूत होगा और दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि राष्ट्रपति के सहयोग से प्रधानमंत्री कार्य कर सकता है। दोनों बातें हैं। इसके बाद समझिए 87 में लिखा है कि इस प्रकार संविधान राष्ट्रपति को संसद के कामकाज में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका देता है। इस तरह भारतीय संविधान में साफ है कि संसद में राष्ट्रपति और सर्वोच्च विधायिका के दो सदन यानी कि राज्यसभा और लोकसभा शामिल हैं। इन सारी चीजों की बात करें तो तीन आर्टिकल निकले, 79, 74, 1 और 87। इन तीनों में मिली-जुली प्रतिक्रिया आई कि राष्ट्रपति प्रथम है, इसके बाद प्रधानमंत्री है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के सहयोग से कार्य संपन्न करा सकता है और इसी चीज का फायदा यानी कि आर्टिकल 74 1 के तहत प्रधानमंत्री या bjp पार्टी इस चीज का फायदा उठा रही है कि प्रधानमंत्री की अगुवाई में ये कार्य संसद भवन का संपूर्ण कराया जाएगा। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि 28 मई को क्या होगा ये आप स्वयं देखेंगे, कुछ विशेष होगा तो उस पर हम चर्चा जरूर करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। आपकी अपनी क्या राय है, कानून के बारे में क्या राय है, क्या सही लिखा या गलत लिखा, या प्रधानमंत्री जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं या अन्य पार्टियां विरोध कर रही हैं वो सही कर रही हैं गलत कर रही हैं, आप अपनी कमेंट बॉक्स में बात जरूर रखें, क्योंकि आपकी बात रखने के बाद में ही देश की स्थिति और परिस्थिति का अंदाजा लगाया जाता है और देश वहीं से तैयार होता है। इस वीडियो में इतना ही। आपको पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब को चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक करें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करें, जिससे कि आपको नई-नई सही जानकारी और सटीक जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। नमस्कार।